जय हिंद दोस्तों, डीएल आवेदकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई हुई है। हाँ बिल्कुल, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो ये सुनहरा मौका है आपके पास, समझ रहे हैं आप तो, यानी कि जिनके पास नहीं है ड्राइविंग लाइसेंस उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है और आपके पास एक गोल्डन पीरियड है एक नया ड्राइविंग लाइसेंस, लर्निंग लाइसेंस बनवाने का। जी हाँ, तो इससे संबंधित जो नियम है वो आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना चाहिए। जो खबर है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये good news है जी। सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, good news आप सभी के लिए है जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है। लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। देखिए जी, ministry of road transport highways ने सभी अपने जो RTOs हैं, DTOs हैं या फिर ARTOs हैं, समझ रहे हैं, उन सभी को आदेशित किया है कि अब आप लोग अपने मैक्सिमम कैपेसिटी से अपने दफ्तर को रन करेंगे। समझ रहे हैं आप, इसका मतलब क्या हुआ ये मैं आपको समझाता हूँ। तो अगर आपके पास नहीं है ड्राइविंग लाइसेंस तो आप कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं और ड्राइविंग लाइसेंस कैसे बनवा सकते हैं, क्या good news है वो अब मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसलिए ध्यान से इस वीडियो को देखिए, शुरू से लेकर अंत तक देखिए, बीच में स्किप ना करें। देखिए जी, RTOs को सभी इंस्ट्रक्शन मोड्स की वजह से मिला है कि अब आप अपने लर्निंग लाइसेंस या फिर ड्राइविंग लाइसेंस के लिए जो स्लॉट्स होते हैं RTO में उसको मैक्सिमम कैपेसिटी से आप रन करेंगे। इसका मतलब क्या होता है, देखिए जी, किसी भी RTO में, DTO या RTO ऑफिस में एक निर्धारित कोटा होता है वो लर्निंग लाइसेंस बनाने का, एक निर्धारित कोटा होता है ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का, और एक निर्धारित कोटाज होते हैं जो डीएल रिलेटेड सर्विसेज होती हैं। मसलन जैसे रिन्यूअल होता है, डुप्लीकेट ड्राइविंग लाइसेंस बनता है, या फिर नेम, एड्रेस, फोटो, कुछ भी चेंज जो करेक्शन वगैरह होता है उसका अलग क्राइटेरिया कोटा होता है। तो तीन कोटा होते हैं, एक लर्निंग लाइसेंस का, एक ड्राइविंग लाइसेंस का और एक डीएल रिलेटेड सर्विसेज जो अदर रिन्यूअल वगैरह होता है। तो ये सभी RTO में होता है। तो इसी में मोर्थ ने आदेशित किया है सभी RTO को, सभी स्टेट के RTOs को कि आप लोग अपने जो कोटा हैं लर्निंग लाइसेंस का या ड्राइविंग लाइसेंस का उसको बढ़ाइए और जितना वो कैपेसिटी होती है एक RTO की फुल, उस पर आप रन करिए। और सभी से ये आग्रह किया गया है आवेदकों से कि अब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप RTO जाकर अपने ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं अपने RTO में लर्निंग लाइसेंस के लिए। जी हाँ, तो इससे फ़ायदा आपका ये होगा कि जैसे फॉर एग्जांपल बताऊं तो जैसे कि एक RTO में फ़िलहाल अभी मैं फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, एक RTO में लर्निंग लाइसेंस का मैक्सिमम स्लॉट 300, ड्राइविंग लाइसेंस का 200 अभी फ़िलहाल जो कर दिया गया है, एक RTO के एग्जांपल बता रहा हूँ। और जो डीएल रिलेटेड सर्विसेज हैं उसमें भी 150 हैं, समझ रहे हैं आप। ये पहले कितने थे वो बता देता हूँ। तो पहले इनकी संख्या जो एलएल की थी, लर्निंग लाइसेंस बनाने का जो कोटा था RTO में वो महज 200 था और ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का कोटा 150 था। और वहीं पर डीएल रिलेटेड जो इशूज़ होते थे जैसे रिन्यूअल या अदर XYZ काम डीएल ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड, वो केवल 100 थे।
तो इसमें कैपेसिटी में इंक्रीज़ किया गया है अब आदेश के बाद। तो अब लर्निंग लाइसेंस 300 हो गए हैं, driving licence 200 हो गए हैं और रिन्यूअल वगैरह के कोटास 150 हो गए हैं पर RTO की बात कर रहा हूँ। हालांकि ध्यान में रखिए कि ये RTO पर डिपेंड करता है, आपके राज्यों में RTO पर यह, क्योंकि यह स्टेट अथॉरिटी पर डिपेंड करता है, इसलिए घट बढ़ भी सकती है। आपके driving licence या लर्निंग लाइसेंस बनाने का कोटा आपकी RTO में घट बढ़ भी सकता है। लेकिन जो फॉर एग्जांपल जो कॉमनली है वो मैंने आपको बता दिया, जो मैक्सिमम है, तो ये आपके लिए good news हुई कि नहीं, क्योंकि अब ज़्यादा से ज़्यादा लर्निंग लाइसेंस आप बनवा सकते हैं, driving licence बना सकते हैं। और अगर कोटा बढ़ जाएगा, स्लॉट्स बढ़ जाएंगे, तो जो आप driving licence के लिए स्लॉट बुक करते हैं तो जो ज़्यादा दिन का गैप मिलता है, यानी कि 15, 20, 25, 30 दिनों के बाद में आपको डेट मिलती है, वो जल्द ही मिल जाएगी। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जिनके पास driving licence नहीं है उनके लिए good news है। तो नए आप driving licence बनाना चाहते हैं तो आपके लिए पहले तो कोटा बढ़ चुका है, तो आपका लाइसेंस भी आसानी से बन जाएगा लर्निंग वाला, और driving licence का भी कोटा बढ़ा हुआ है, तो आप अगर डेट्स और आपको जो काफ़ी दिनों बाद जो मिल रही थी वो आप काफ़ी आसानी से पहले ही मिल जाएंगी, तो आपका लाइसेंस बनने में आसानी ज़रूर हो जाएगी। तो ये आपके लिए good news है, इसीलिए वीडियो को मैंने आपको बोला था लाइक करने का भी नहीं किया, तो अब तो वीडियो आपने good news जान लिया तो लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर करिएगा सभी अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स, आप ट्विटर, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी आप चलाते हैं। और आप कुछ जानने को और सीखने को आज को इस वीडियो में मिला हो तो इस वीडियो को चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। तो यहाँ तक वीडियो देखा, कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो भी इंस्टाग्राम ट्विटर पर आप हमसे जुड़कर पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है सभी सोशल मीडिया हैंडल्स का। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।